जैहिन दोस्तों पहले ही सबको दुर्गा पुजा का हार्दिक शुपकावनाए इसकी से के साथ आज के वीडियो एक बहुत ही बढ़िया गुड नियूस देना के बात करने जा रहे है लेकिन आगर आपको पोस्ट अपिश में काम करना है और आपने अभी GDS इन्फो को सब्स इमेरेशन फॉर दा पोस्ट आप MTS Postman Main Guard जी हाँ दोस्तों पहले जो है MTS का अलग एक्जाम होता था Postman Mail Guard का अलग एक्जाम होता था लेकिन आप से जो है MTS Postman Mail Guard सभी के लिए सिंगल एक्जाम ही conducted करवाए जाएगा ठीक है पहला क्या करेगा यहां से आप लोग देख सकते है Option and Order Preference का पहले आपको देना होगा Option for the Post obviously अगर आपने पोस्ट में Mail Guard को Select नहीं किया तो आपको वो तो पोस्ट नहीं मिलेगा फिर उसके बाद क्या है प्रिफरेंस देना होगा Division by Applicants बोथ MTS और GDS for Postman and Mail Guard जितना भी regulation है 3 years, 5 years के बाद आप लोग जो दे सकते है उसको प्रिफरेंस फ्रॉम आपको फिलप करके दे देना होगा ठीक है इस बाद दुर्गा पूजा में आप कहा क्वा पैंडियल देखने जाएंगे कैसे मादुर पैसले क्या हो टेस्ट स्टेज ऑप MTS Candidates for Vacances of Postman Mail Guard मतलब Postman Mail Guard के लिए पहले MTS को ही सूजय मिलेगा Option मिलेगा उसके बाद MTS के बाद GDS को जैसे मिलता आ रहा है वही होगा उसके बाद selection अगर कोई Refuse करता है selection against GDS Candidate Refusal और उसके बाद unfilled Vacances जो है Postman Mail Guard का वह GDS से लिया जा आप Post करके पर सकते हैं List of GDS Candidates for the Post of MTS एसे ही जो है किया जाएगा वीडियो अच्छे लग है तो लाइक कीजिएगा शियर कर दीजिएगा आपने दोस्तों के साथ और सबस्क्राइब कीजिएगा GDS Info को Goodbye